दोस्तों, अगर आपका ration card नहीं बना हुआ है, आप new ration card बनाना चाहते हैं तो अब दोस्तों new ration card बनाना पहले से काफ़ी ज़्यादा आसान हो गया है। आप ऑनलाइन अप्लाई करके अपना new ration card बना सकते हैं। इसके लिए आपको कहीं पर भी ऑफिस वगैरह नहीं जाना पड़ेगा, ना कहीं पर भी आपको पैसे देने पड़ेंगे, ना लाइन में लगना पड़ेगा। सारा काम घर बैठे ऑनलाइन हो जाएगा। बस आपको ऑनलाइन फॉर्म भरकर अप्लाई करना है। उसके बाद दोस्तों आपका जो ration card है ये बन जाएगा। बनने के बाद आपके घर पर आपका ration card आ जाएगा और ऑनलाइन दोस्तों आप अपने ration कार्ड को डाउनलोड भी कर पाएंगे, जिसके बाद आसानी से आपको राशन मिलना शुरू हो जाएगा। ठीक है, तो कैसे आप new ration card के लिए अप्लाई करेंगे, कौन कौन सा डॉक्यूमेंट लगेगा, इसका पूरा ऑनलाइन प्रोसेस क्या है, चलिए मैं आपको दिखा देता हूं। वीडियो पसंद आएगा तो लाइक और शेयर कर देना। दोस्तों new ration card apply करने के लिए सबसे पहले अपने मोबाइल फोन या लैपटॉप में कोई भी एक ब्राउजर को ओपन कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर टाइप कर लेना है एन एफ एस ए, उसके बाद सर्च कर देना है। सर्च करेंगे तो यहाँ पर पहला लिंक आ जाएगा एन एफ एस ए का, तो इसी लिंक के ऊपर क्लिक कर देना है। इस प्रकार से national food security portal open हो जाता है। अब इस पोर्टल से आप दोस्तों दो तरीके से new ration card के लिए अप्लाई कर सकते हैं और इस वीडियो के अंदर मैं आपको दोनों ही तरीके बताऊंगा, ठीक है, जिससे दोस्तों आप आसानी से किसी भी स्टेट का new ration card बना सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों जो सबसे पहला तरीका है new ration card apply करने का, चलिए वो मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। तो उसके लिए आपको ration card के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आएगा ration card details on state portal, तो इसी वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे सभी स्टेट आपके सामने ओपन होकर आ जाएगा। आप जिस स्टेट का new ration card apply करना चाहते हैं उस स्टेट के ऊपर आपको क्लिक करना होगा। तो चलिए हम यहाँ पर किसी एक स्टेट के ऊपर क्लिक कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको ओके कर देना है। आपके सामने दोस्तों न्यू पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं apply for new ration card under N F S A, यानी कि दोस्तों एन एफ एस ए के जरिए आप यहाँ से new ration card के लिए अप्लाई कर सकते हैं सिर्फ चार स्टेप में, ठीक है। सबसे पहले स्टेप में आपको एड्रेस डिटेल देना होगा, जिसमें आपको यहाँ पर प्रेजेंट एड्रेस देना है सबसे पहले। तो यहाँ पर आपको अपना जो प्रेजेंट एड्रेस है जहाँ पर प्रेजेंट टाइम में आपको वो देना है। डिस्ट्रिक्ट आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे, ब्लॉक आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है, वार्ड नंबर आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है, विलेज एंड एरिया को आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है, प्लॉट नंबर वगैरह आपको यहाँ पर टाइप कर देना है। उसके बाद जो पिन कोड है उसे आपको यहाँ पर टाइप कर देना है। जिसके बाद दोस्तों नीचे आएंगे तो अब आपको यहाँ पर बताना है आपका परमानेंट एड्रेस और प्रेजेंट एड्रेस दोनों सेम है या फिर अलग है। अगर सेम है तो इस पर आप क्लिक कर देंगे, ऑटोमेटिकली दोस्तों आपका एड्रेस यहाँ पर भी कॉपी पेस्ट हो जाएगा, समझ गए। तो एड्रेस डिटेल डालने के बाद आपको यहाँ पर नीचे आना है। अब इस एड्रेस पर आप कितने समय से रह रहे हैं वो आपको बताना है, कितने साल हो गए हैं इस एड्रेस पर रहते हुए वो आपको यहाँ पर टाइप करना है, और कितने महीने हो गए हैं वो यहाँ पर टाइप करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट कर देना है।
जिसके बाद दोस्तों आपके सामने दूसरा स्टेप आ जाएगा। अब आपको यहाँ पर ration and FES detail select करना है, जिसमें सबसे पहले आरसी टाइप सेलेक्ट करना है, किस टाइप का आपको ration card बनवाना है, ए ए वाई, ए पी एल या फिर बी पी एल, आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो जिस टाइप का आपको ration card बनाना है वो सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर राइस एफ ई एस नेम पूछा जाता है, वीट एफ ई एस नेम पूछा जाता है, तो ये सब दोस्तों ऑप्शनल है, ठीक है। इस पर रेड स्टार नहीं बनाए तो आप ये सब छोड़ देंगे। नीचे आएंगे, यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है कि आपको कितना राशन चाहिए, ठीक है। यहाँ पर आप देखेंगे तो अलग-अलग ऑप्शन दिया हुआ है। अगर आपको वन के जी राइस एंड फोर के जी वीट चाहिए तो आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। अगर दोस्तों आप डायरेक्टली पाँच के जी गेहूँ लेना चाहते हैं ये सेलेक्ट करेंगे। राइस के लिए यहाँ पर है, अगर आप दो किलो राइस और तीन किलो गेहूँ लेना चाहते हैं तो आप ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। तो हम इसे यहाँ पर सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर कुछ नहीं करना है, सिंपली नेक्स्ट वाले बटन पर क्लिक कर देना है। जिसके बाद आपके सामने तीसरा स्टेप ओपन हो जाएगा फैमिली मेंबर डिटेल का, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको अपने घर के सभी मेंबर का नेम ऐड करना है, तो चेक बॉक्स पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर नेम टाइप करेंगे, ठीक है, जिस मेंबर का आपको नेम ऐड करना है, जेंडर सेलेक्ट करेंगे, डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर टाइप कर देना है, रिलेशनशिप आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है कि इस मेंबर के साथ आपका क्या रिलेशनशिप है, ठीक है। तो यहाँ पर सभी ऑप्शन दिया है, आप अपने हिसाब से यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना। उसके बाद एपिक नंबर यानी कि वोटर आईडी कार्ड नंबर यहाँ पर टाइप करना है, नहीं बना है तो आप छोड़ देंगे। उसके बाद यहाँ पर ऐसे दूसरे मेंबर का नेम टाइप करना है, तीसरे मेंबर का नेम टाइप करना है, ऐसे ही मतलब सभी मेंबर का नेम टाइप कर लेना है, समझ गए। उसके बाद नीचे आएंगे, यहाँ पर एप्लीकेंट नेम सेलेक्ट कर देना है। जिसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर नेक्स्ट वाले बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप नेक्स्ट करेंगे आपके सामने लास्ट स्टेप आ जाएगा अदर इन्फो का, ठीक है। तो यहाँ पर आपको अदर डिटेल देना है, इसमें बहुत से इधर उधर के डिटेल मांगा जाता है, तो ये सब दोस्तों ऑप्शनल है क्योंकि इस पर रेड स्टार नहीं बना है तो आप ये छोड़ सकते हैं, ठीक है। जो जो डिटेल आपके पास है सिर्फ वही आपको यहाँ पर फिलअप करना है। नीचे आएंगे तो यहाँ पर प्रूफ ऑफ रेसिडेंस पूछा जाता है, तो यहाँ पर एड्रेस प्रूफ में आप क्या देना चाहते हैं उसे आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। तो हम यहाँ पर वोटर आईडी कार्ड को सिलेक्ट कर लेते हैं। प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी में आप यहाँ पर आधार कार्ड है तो आधार कार्ड को सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर टाइप कर देना है। अब ये मोबाइल नंबर अगर आपका है तो यहाँ पर आप अपने आप को सिलेक्ट कर लेंगे सेल्फ, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर नीचे आना है, बैंक नेम सेलेक्ट करना है, जिस बैंक में आपका खाता खुला हुआ है। आईएफएससी कोड आप यहाँ पर टाइप करेंगे, अकाउंट नंबर आपको यहाँ पर टाइप करना है, अकाउंट होल्डर नेम आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों सेव वाले बटन पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों आपने अगला स्टेप आपके सामने आ जाएगा, जो जो डॉक्यूमेंट आपने सेलेक्ट किया उसे अपलोड करना पड़ेगा। उसके बाद फाइनल सबमिट कर देंगे। फाइनल सबमिट करने के बाद दोस्तों आपका यहाँ से new ration card के लिए अप्लाई हो जाएगा, समझ गए। तो ये पहला तरीका है दोस्तों जहाँ से आसानी से आप new ration card के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपके स्टेट में ये शुरू है तो इस तरीके से आप new ration card के लिए अप्लाई कर सकते हैं।
लेकिन अगर आपके स्टेट में ऐसे अप्लाई नहीं हो रहा है तो मैं आपको दूसरा तरीका भी बता देता हूँ। उसके लिए आपको नेशनल फूड सिक्योरिटी पोर्टल के होम पेज पर चले आना है, ठीक है। जो दूसरा तरीका है वो चलिए मैं आपको बता देता हूँ। तो उसके लिए आपको यहाँ पर करना क्या होगा, साइन इन एंड रजिस्टर के ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आएगा पब्लिक लॉगिन, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। इस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे यहाँ पर आपके सामने जो कॉमन रजिस्ट्रेशन फैसिलिटी है ये ओपन हो जाता है, ठीक है। यहाँ पर नीचे आएंगे, न्यू यूज़र के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। इस पे जैसे ही दोस्तों आप क्लिक करेंगे आपके सामने यहाँ पर एक रजिस्ट्रेशन पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको अपना name, date of birth, Aadhaar number, address सब कुछ यहाँ पर फिलअप कर लेना है, ठीक है, रजिस्ट्रेशन करने के लिए, ठीक है। जैसे आप फिलअप कर लेते हैं, नीचे आना है, चेकबॉक्स पे क्लिक करके कंसेंट देना है और सबमिट के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप सबमिट करेंगे आपके आधार कार्ड के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक रहेगा उस पर एक ओटीपी आएगा, उसे आपको डालकर सबमिट कर देना है। आपका यहाँ पर रजिस्ट्रेशन हो जाएगा, ठीक है। रजिस्ट्रेशन के बाद आपको बैक करके यहाँ पर चले आना है। अब यहाँ पर आपको लॉगिन करना है, तो अपना लॉगिन आईडी आप यहाँ पर टाइप कर देंगे, पासवर्ड यहाँ पर टाइप कर देना है, कैप्चा कोड जो दिया है उसे यहाँ पर टाइप कर लेना है और साइन इन के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप साइन इन करेंगे इस तरह से आपके सामने जो डैशबोर्ड है ये ओपन हो जाएगा, ठीक है। अब आपको यहाँ पर ration card apply करने के लिए कॉमन रजिस्ट्रेशन फैसिलिटी के ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आएगा न्यू रजिस्ट्रेशन, तो इसी वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको अपने स्टेट का नाम सेलेक्ट करना है, किस स्टेट का आप ration card apply करना चाहते हैं। उसके बाद यहाँ पर सबमिट के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप सबमिट करेंगे आपके सामने सात स्टेप आ जाएगा। ये सात स्टेप में दोस्तों आप यहाँ से new ration card के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। इस पे मैंने एक अलग से डेडिकेटेड वीडियो बना रखा है, पूरा फॉर्म भरकर मैंने आपको दिखाया है, ठीक है। तो उस वीडियो को देखकर आसानी से जो है आप फॉर्म भर सकते हैं, उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं प्रोवाइड कर दूंगा, समझ गए। तो ये दो तरीके हैं दोस्तों जिससे आसानी से आप घर बैठे ऑनलाइन ही new ration card के लिए अप्लाई कर सकते हैं और अपना जो ration card है उसे बना सकते हैं। तो अगर आपको दोस्तों यह वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना, साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you दोस्तों, बाय बाय, टेक केयर।